क्या शुरुआत हुई है World Cup की? पहले दोनों मैचेस ही कम्प्लीटली एक तरह से देखा जाए कॉन्ट्रास्ट जैसे हमें देखने को मिल रहे हैं, जो हम सोचते हैं वैसा बिल्कुल नहीं हो रहा है। कल हमने सोचा था कि दक्षिण अफ्रीका जो है वो इंग्लैंड को कड़ी टक्कर देगा, इंग्लैंड फेवरेट थी, लेकिन दक्षिण अफ्रीका पूरी तरह से धराशायी हो गया। आज हमें लगा था कि वेस्ट इंडीज़ और Pakistan का मुकाबला जो है वो बेहद इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि Pakistan ने इंग्लैंड में काफ़ी वक्त अभी तक बिता लिया था, इंग्लैंड के साथ सीरीज़ खेली थी, लगातार वो 300 प्लस स्कोर भी बना रहे थे, हालांकि जीत नहीं पा रहे थे इंग्लैंड से, लेकिन उन्होंने जिस तरह से अपने आप को इन कंडीशंस में ढाला था, यहाँ पर वक्त बिताया था, लग रहा था कि वो वेस्ट इंडीज़ की टीम को टक्कर दे पाएंगे। हालांकि वेस्ट इंडीज़ की टीम भी बड़ा शानदार खेल रही थी और लग रहा था कि वेस्ट इंडीज़ की टीम जिसने वार्म अप में 400 से ऊपर का टोटल बना डाला था, तो दोनों का मुकाबला जो है वो कड़ा होने वाला है। लेकिन सब कुछ ulta Fullta हो गया। ultafullta.com पर अगर आपने जो खिलाड़ी चुने थे तो पूरे के पूरे मैच में ही ulta fullta के जो कंटेंडर्स थे वो जम कर आपको मिले होंगे। एंड I am sure कि काफ़ी सारे लोग जो हैं, आप अगर आपने इस मैच में आपने ultafullta.com पर जाकर अपनी जो टीम बनाई होगी तो आपने जो सेलिब्रिटीज़ को जो चैलेंज दिया होगा तो उसमें आप जीते भी होंगे, क्योंकि सब कुछ उल्टा और फुल्टा ही हो गया। कैसे हो गया? क्योंकि आप देखिए ज़रा, जिस तरह से Pakistan की टीम जो है केवल 21 से ऊपर 22 ओवर में ही पूरी तरह से ऑल आउट हो गई 105 के स्कोर पर। वेस्ट इंडीज़ के गेंदबाजों से बहुत सारे लोगों ने ऐसी उम्मीद नहीं करी थी, क्योंकि वेस्ट इंडीज़ के आज जो गेंदबाज थे उनके पास गेब्रियल भी नहीं थे, रोच भी नहीं खेल रहे थे, तो सारा जो जिम्मा था वो Jason Holder के कंधों पर था, Oshane Thomas के कंधों पर था। Andre Russell से उम्मीद थी, हालांकि Andre Russell आईपीएल में थोड़ा सा उनके फिटनेस को लेकर भी इश्यूज चल रहा था, क्या वो पूरी तरह से अपने फुल मोमेंटम में गेंद डाल पाएंगे कि नहीं, इस पर भी जो था वो सवालिया निशान था। लेकिन क्या शुरुआत करी वेस्ट इंडीज़ ने, 45 रन के स्कोर पर ही 3 विकेट गिर गए थे 10वें ओवर में Pakistan के। आप देखिए जिस तरह से इमाद वसीम आउट हुए, फ़खर ज़मान आउट हुए, बाबर आजम भी ज़्यादा कुछ कर नहीं पाए, तो यहाँ पर जो Pakistan की बल्लेबाजी है वो पूरी तरह से लड़खड़ा गई। लेकिन फिर भी Pakistan के फैंस को उम्मीद थी कि शायद जो उनके बल्लेबाज हैं अब थोड़ा संभल कर खेलेंगे, अब संभल कर खेलेंगे, आउट नहीं होंगे, क्योंकि इतनी जल्दी विकेटें गिर गई हैं, तो शायद क्योंकि ओवरकास्ट कंडीशंस थे और वेस्ट इंडीज़ के जो गेंदबाज थे फुल स्टीम बड़ी शानदार गेंदबाजी कर रहे थे, बाउंसर डाल रहे थे, तो शायद लूज शॉट नहीं खेलेंगे। लेकिन जो Pakistan के बल्लेबाज थे वो तो शायद पूरी तरह से आमादा थे कि हमने आज जो है अपनी विकटें प्लेट में डालकर गिफ्ट करनी है West Indies को। Nothing to take away from West Indies के गेंदबाजों से भी, क्योंकि उन्होंने गेंदबाजी बड़ी अच्छी करी, लेकिन Pakistan की टीम पूरी की पूरी ऑल आउट हो गई 105 रन के स्कोर पर। Oshane Thomas चार विकेटें उन्होंने निकाली, बड़ी शानदार उन्होंने गेंदबाजी करी। कप्तान Jason Holder West Indies के तीन विकेट उन्होंने करी। Andre Russell दो विकेट उन्होंने करे, उन्होंने निकाले, बड़ी शानदार उन्होंने गेंदबाजी करी। यहाँ Pakistan के बल्लेबाजों को समझ में नहीं आया कि हो क्या रहा है और शायद उन्होंने अपना जो गियर है वो चेंज ही नहीं किया। जो भी बल्लेबाज आ रहा था वो लंबी हिटें मारने की कोशिश कर रहा था, शायद वो भूल गए थे कि ये ट्वेंटी ट्वेंटी cricket नहीं है। हर मैच में आपको 300 से ऊपर स्कोर बनाने के लिए जो जुनून है वो नहीं करना पड़ेगा। कभी-कभी आपको गियर चेंज करके सिंगल्स, टूज, थ्रीज भी लेने पड़ेंगे और वहाँ पर शायद उन्होंने जो एक्सपीरियंस मिस किया वो मे बी शोएब मलिक का काफ़ी सवाल खड़े होंगे उनके खेमे में, आ, क्योंकि मीडिया जो है उनकी वो भी काफ़ी सवाल करेगी कि आज जो उन्होंने शोएब मलिक को क्यों नहीं खिलाया, आसिफ अली जो मिडिल ऑर्डर में की हो सकते थे साबित, उनको क्यों नहीं खिलाया, आपने हारिस सोहेल को खिलाया, हफीज़ को खिलाया। हफीज़ का शायद उन्होंने सोच थी कि आप वो गेंदबाजी जो करेंगे, लेफ्ट हैंडर्स बहुत हैं West Indies की टीम में, उनको परेशान कर सकते थे, लेकिन कंडीशंस उन्होंने रीड ठीक नहीं करी अपनी ग्यारह चुनते हुए, क्योंकि इन कंडीशंस में जिस तरह से तेज़ गेंदबाज जो थे वो हावी रहने वाले थे और उन्होंने किया भी। फिर भी क्योंकि West Indies की जो बल्लेबाजी होती है वो भी कम सुसाइडल मोड में नहीं होते हमेशा, वो हमेशा इसी तरह से खेलते हैं, हर गेंद पर वो हिट मारने की कोशिश करते हैं। फिर भी शायद थोड़ी सी उम्मीद थी कि अगर West Indies के बल्लेबाज शायद उनको अगर शुरुआती झटके मिल जाए तो Pakistan की टीम है थोड़ा सा उनको पीछे धकेल सकती है, उनकी जो जीत है वो डिले कर सकती है। और वो किया मोहम्मद आमिर ने, जिस तरह से अपना वो पहला World Cup खेल रहे थे, 2011 नहीं खेले, 2015 नहीं खेले, बैन थे वो, आज वो अपना पहला World Cup खेल रहे थे। वहाब रियाज थे, World Cup की टीम वनडे टीम में उनकी वापसी हुई थी। तो इन कंडीशंस में, ओवरकास्ट कंडीशन में क्या Pakistan के जो गेंदबाज हैं वो भी उसी तरह से हावी हो सकते हैं West Indies के बल्लेबाजों पर? हुए भी आ, किसी तरह से, लेकिन सामने जब Chris Gayle थे तो उनको जो है, Chris Gayle जब अपने फुल फ्लो में खेल रहे थे, स्कोर जो था वो बहुत कम था, उनको टारगेट बहुत कम था अचीव होने करने में। और Chris Gayle जो अपने अंदाज में फुल फ्लो में जब बैटिंग करने लगे तो जब रन घटते गए, जब विक्ट्री के पास आते गए, होप जल्दी उनके आउट हो गए थे। डैरन ब्रावो जो थे वो लगातार जो है वो उल्टा Player साबित हो रहे हैं West Indies टीम के लिए वनडे फॉर्मेट में, वो नहीं चले, वो खाता भी नहीं खोल पाए। लेकिन निकोलस पूरन फुल्टा Player एक बार फिर से साबित हुए West Indies टीम के लिए और उन्होंने इंश्योर करी कि ज़्यादा झटके ना मिले और वो West Indies को जीत दिलाकर ही पवेलियन में वापस लौटे। तो मेरे तो जो फुल्टा Player थे वो हैं Chris Gayle और साथ ही साथ Oshane Thomas भी और कप्तान Jason Holder भी। उम्मीद है कि आपके भी फुल्टा Player वो रहे होंगे। उल्टा प्लेयर्स में आ, मेरे जो उल्टा प्लेयर्स थे वो फ़खर ज़मान थे। हालांकि आज उन्होंने शुरुआत थोड़ी सी ठीक करी थी, लेकिन क्योंकि इमाद पहले आउट हो गए थे तो इमाद भी उल्टा Player जो हैं वो साबित हुए आज के मैच में Pakistan के लिए। लेकिन फुल्टा प्लेयर्स में Pakistan की टीम को अगर इसमें कुछ थोड़ी सी ब्राइट होप नज़र आ रही होगी, everything is not lost for them. बहुत सारे सवाल उनके लिए खड़े हुए होंगे, उन्होंने शायद 11 चुनने में जो है अपनी थोड़ी गलती करी, लेकिन पहला मैच है, एक पॉजिटिव उनके लिए रहा होगा कि मोहम्मद आमिर जिस तरह से गेंद डाल रहे हैं, मोहम्मद आमिर ने तीन विकेटें निकाली, मोहम्मद आमिर उनके लिए बड़ा पॉजिटिव होंगे। नेक्स्ट मैच में शायद उनकी बल्लेबाजी जब चले तो गेंदबाजों के ऊपर वो रिलाई कर सकते हैं कि हमारे इन गेंदबाजों ने पिछले मैच में अच्छा परफॉर्मेंस किया है तो हम इन पर रिलाई कर सकते हैं। West Indies के लिए आप देखिए जो अगर तो टोटली उल्टा Player रहे होंगे तो वो हैं यहाँ पर ब्रावो, उनके रन नहीं बन रहे हैं। आप देखिए आयरलैंड के सीरीज़ हो या जिस तरह से उनको लगातार मौके मिल रहे हैं वो कुछ कर नहीं पाए। साथ ही साथ होप, हालांकि सब लोगों ने उनको आज फुल्टा अपनी टीम में चुना होगा क्योंकि लगातार वो रन बना रहे थे, सौ पे सौ जमा रहे थे वो। अभी हाल में वनडे cricket में बड़े शानदार फॉर्म में थे, लेकिन होप आज उल्टा Player में शामिल हो गए, वो रन ज़्यादा नहीं बना पाए। तो तमाम कंटेंडर्स आपको ultafullta के इसमें मिले होंगे आज के मैच में। लेकिन वही बात है कि जब काफ़ी सारे लोग सब कॉन्टिनेंट में, Pakistan में हो, लाहौर में हो, दिल्ली में हो, ऑफिस का काम ख़त्म करके घर वापस लौट रहे होंगे, उनको लग रहा होगा कि छः साढ़े छः का वक्त हो गया है, जहाँ भी वो हैं Pakistan या इंडिया में आ, अपने समय अनुसार कि अब जाकर सेकेंड इनिंग्स वो देखेंगे, तो उससे पहले ही मैच ही ख़त्म हो गया था। यानी कुल 36 ओवर का ही ऑलमोस्ट खेल हुआ, 24 ओवर उन्होंने खेले, 12-13 ओवरों में जो है तेरह चौदह ओवरों में जो है वो उनकी पारी West Indies ने वो चेज़ कर लिया स्कोर, तो मैच ही ख़त्म हो गया था। तो मज़ा नहीं आया मेरे ख्याल से, जो खिलाड़ी जो लोग थे वहाँ पर स्टेडियम में आए होंगे वहाँ पर उनको भी ज़्यादा मज़ा नहीं आया होगा कि एक इनिंग्स का ही ऑलमोस्ट उनको अगर मिलाकर देखा जाए खेल देखने को मिला। लेकिन गेंदबाजों का दिन रहा ये, बहुत कुछ हम बात कर रहे थे कि बल्लेबाजों का ये टूर्नामेंट रहेगा क्योंकि रन इतने बन रहे थे, लोग कह रहे थे 500 भी बन जाएंगे, 400 से ऊपर बनना तो ऐसा लग रहा था कि तय ही होगा हर एक मैच में, जहाँ पर क्योंकि इतनी सारी जो मैसिव बल्लेबाजी के जो हैं इतने अच्छे रन बन रहे थे इस West Indies के और Pakistan ने भी बनाए थे अभी हाल ही में इंग्लैंड के इस दौरे में, इंग्लैंड के साथ बायलैटरल सीरीज़ में, तो लग रहा था बड़ा स्कोर होगा, लेकिन Pakistan की टीम आज बुरी तरह से हारी है और उनके लिए काफ़ी कुछ सोचने के लिए ड्राइंग बोर्ड पर दोबारा से जो है अपने प्लान्स को ड्रॉ करने के लिए कि अगर प्लान एक अगर उनका फेल हो जाए तो प्लान बी हमें अपनाना पड़ेगा, प्लान सी होना पड़ेगा, जैसा कि ज़्यादातर टीमों में होता है, देखने के लिए हमें मिलता है। तो ultafullta.com पर आपके पास मौका है, कल दो मैचेस हैं और दोनों मैचेस में आप जाकर अपनी टीम बना सकते हैं। टॉस से पहले तक का आपके पास वक्त होता है। आप इस वीडियो को देखने के बाद अभी भी जाकर ultafullta.com पर अपनी टीम बना सकते हैं। दोनों मैचेस के लिए अपने उल्टा Player और फुल्टा प्लेयर्स चुन सकते हैं। न्यूजीलैंड श्रीलंका है, अफगानिस्तान ऑस्ट्रेलिया है, आप चुन सकते हैं। और उम्मीद करेंगे कि इंटरेस्टिंग मैचेस कम से कम हमें कल देखने को मिले और अच्छे मैचेस देखने को मिले, टोटली वन साइडेड कॉन्टेस्ट ना देखने को मिले तो मज़ा आएगा। आप अभी जाकर अपनी टीम अपनी बना सकते हैं, नॉट कि अगर आपको लगता है, क्योंकि नॉर्मली आपको जो है वो बारह आपको अंदाज़ा हो जाता है कि कौन सी खेलेगी इन टीमों की, और अगर कोई चेंजेस, एक दो चेंजेस आपको करने होंगे तो वो आप बिफोर द टॉस अपने अपने हिसाब से आपको लगता है कि आप देख सकते हैं कि कौन उस टाइम पे वार्म अप हो रहा है, या जैसे भी आपको लगता है अपने इंट्यूशन के हिसाब से वो चेंजेस कर सकते हैं। लेकिन आप टीम बनाइए, ultafullta.com पर जाइए, क्योंकि लगातार इस World Cup में जो है स्पोर्ट्स तक पर आपको अपडेट्स के साथ ultafullta.com पर जाकर आप अपनी टीमें में ये कॉन्टेस्ट खेलने को आपको मौका मिल रहा है। आप सेलिब्रिटीज़ को चैलेंज कर सकते हैं, विक्रांत की टीम को भी चैलेंज कर सकते हैं, हमारी टीम को भी चैलेंज कर सकते हैं, और प्राइजेस बहुत सारे हैं जीतने को। प्राइजेस आपको फ्लिपकार्ट स्पॉन्सर कर रहा है, गिफ्ट वाउचर्स होंगे आपके जीतने के लिए। वहाँ पर जाकर आप अगर आप चैलेंज करेंगे उनको तो डेफिनेटली आपके लिए भी जो हैं काफ़ी गुडीज़ हैं जो आप जीत सकते हैं। तो अभी के लिए बस इतना ही। जाइए ultafullta.com पर, चूज़ करिए कल के दोनों मैचेस के लिए। चार टीमें हैं आपके पास चूज़ करने के लिए, चारों टीमों के उल्टा और फुल्टा प्लेयर्स आप चुन सकते हैं, और फिर हम देखेंगे कि आप जीते कि नहीं जीते। All the best.